नमस्कार दोस्तों, आज है पाँच नवंबर और पाँच नवंबर को एक ऐसे स्टॉक के बारे में अभी हम चर्चा करेंगे जो कि है एक MIDCAP STOCK. और इस स्टॉक में वो पोटेंशियल है जो आपको एक मल्टी बैगर RETURN निकाल के दे सकता है। जी हाँ आ, आ, इस कंपनी पे वो दम है और वो मैं आपको दिखाऊँगा। सिर्फ आपको इतना का, काम है कि आप इसे पेशेंटली थोड़ी देर देख लीजिए। मैं इसका नाम छिपा रहा हूँ, मैं पहले ही बोल देता हूँ, मैं लास्ट में इसका नाम डिस्क्लोज करूँगा और साथ ही इसका बिजनेस मॉडल मैं आपको लास्ट में डिस्कस करूँगा। सबसे पहले मैं इसके फंडामेंटल्स आपके पास रखना चाहूँगा। मार्केट कैपिटल 9,904 करोड़ का। मार्केट का जो अभी प्राइस है वो पंद्रह सौ सत्तासी पे मिल रहा है माल। पंद्रह सौ पंचानवे का हाई है जो कि पंद्रह सौ पंचानवे का हाई इस स्टॉक ने लगा चुका है। बुक वैल्यू स्टॉक का पी, इंडस्ट्री का पी। तो देखिए स्टॉक का पी देख के सिर्फ स्टॉक को जजमेंट नहीं किया जा सकता है। अगर पी देखा जाए तो स्टॉक का ज़्यादा है और ये ज़्यादा इसलिए है क्योंकि स्टॉक का प्राइस काफ़ी ज़्यादा चल चुका है। स्टॉक का पी का मतलब ही होता है price open earnings per share. तो प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ा है। मैं जब इसका चार्ट दिखाऊंगा तब आपको नज़र आएगा। स्टॉक का डेप्ट टू इक्विटी रेशियो देखिए जीरो। ये किसी क्वालिटी भरा स्टॉक्स का ही मिलेगा, बहुत ही कम स्टॉक्स के मिलेंगे कि डेप्ट टू इक्विटी रेशियो मतलब इनका पैसा कितना है और इनका उधार कितना है। ये रेशियो अगर 0.5 से कम हो तो बेहतरीन स्टॉक होता है, ना हो तो सुपर बेहतरीन आप कह सकते हैं। जी हाँ, आर ओ सी देखिए तीस परसेंट का, रिटर्न ऑन इक्विटी इक्कीस परसेंट दे रही है जो कि H D F C bank का है चौबीस परसेंट, और ये स्टॉक दे रही है दैट रिटर्न ऑन इक्विटी। और अगर आगे और बात की जाए तो प्रमोटर्स की होल्डिंग बहुत ही ज़बरदस्त, और एक हरकत हुई है प्रमोटर्स की होल्डिंग पे। मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि इस स्टॉक पे प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग्स को बहुत ज़्यादा परसेंटेज पे बढ़ाई है। तो इस स्टॉक के लिए एक बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है हम सबों के लिए। इस स्टॉक को पेशेंटली देखिए और देखने के बाद एक मन बनाइए, ये स्टॉक काफ़ी बेहतर करने वाला है। देखिए 52 वीक हाई को इस, इसने क्रॉस किया 25 जुलाई को, उसके बाद इस स्टॉक में थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आई और फिर से एक अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिल रहा है। बात करेंगे मैक्सिमम की, आ, तो इसमें देखिए क्या खूबसूरत चार्ट नज़र आ रहा है, ठीक है ना। 2006 में ये एक सौ दस रुपये का हुआ करता था और इस स्टॉक ने 2006 से लेके 2019 तक में क्या किया, 2000 तक चला गया इसका प्राइस, ठीक है, 1600 तक चला गया प्राइस कंपनी का। अगर बात करेंगे इसके क्वार्टर रिजल्ट की तो देखिए सितंबर तक का इसका रिजल्ट हो चुका है और रिजल्ट देखिए कितना बेहतरीन है। एक हज़ार अड़तीस करोड़ का इनका सेल्स है। जून क्वार्टर से भी अच्छा रिजल्ट है और कंटिन्यूसली ग्रोथ देखिए, ये होता है एक बेहतरीन मल्टीबैगर स्टॉक का 600 से लेके हज़ार तक का कंसिस्टेंट ग्रोथ है ये। इसे एक्चुअली कंसिस्टेंट ग्रोथ कहा जाता है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट कंसिस्टेंट ग्रोथ नज़र आ रहा है, देख लीजिए। Profit before tax profit before tax consistent growth देखिए किसी भी क्वार्टर पे कम नहीं है, थोड़ा सा फ्लैक्चुएट हुआ बट बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएशन नहीं नहीं नज़र आ रहा। ईपीएस की बात करें तो 10 से लेके कंटिन्यूसली 20 तक चला गया और ये एक बेहतर स्टॉक का साइन है। कंपनी का अगर हम लोग बात करेंगे ईपीएस की तो ईपीएस आपको नज़र आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। ईपीएस इन रुपीस तो देखिए 21 से 18, 20, 29, 31, 33, 36, थोड़ा सा यहाँ पे कम हुआ था, फिर बयालीस, चालीस, पैंतालीस, पैंसठ, छियासठ, है ना कंसिस्टेंट ग्रोथ। ये देखिए सी ए जी आर दस सालों में सत्ताईस परसेंट का सी ए जी आर से ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। अगर पाँच साल से कंपेयर किया करें तो बत्तीस परसेंट का सी ए जी आर, तीन साल में कंपेयर करें तो संतावन परसेंट के रेट से आपके कैपिटल को इसने बना के दिया, और एक साल के अगर हम लोग देखेंगे तो बत्तीस परसेंट का इस साल RETURN निकाल के दिया इस कंपनी ने आपके कैपिटल पे सी ए जी आर, ठीक है, capital amount annual growth rate, ठीक है, इस हिसाब से आपके कैपिटल पे ये RETURN निकाल के दे रही है, ये यही चीज़ शो करता है। रिटर्न ऑन इक्विटी 10 सालों में 18 परसेंट के दर से इसने RETURN दिया है, पाँच सालों में 17 परसेंट और लास्ट ईयर 21 परसेंट का, ठीक है। कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ ये भी बहुत बेहतरीन, ये भी बहुत बेहतरीन। तो कंपनी कहाँ से डिफ़ॉल्टेड है? कहीं से भी डिफ़ॉल्टेड नहीं है। आप देखिए शेयर का कैपिटल देखिए, क्या रिजर्व देखिए, उसके बाद बोरोइंग देखिए, ये किसी कंपनी को खा जाता है। आपको पता है रिलायंस कम्युनिकेशन आज ख़त्म होने का यही सबसे बड़ी वजह थी, इनका कर्ज का लिया हुआ कर्ज, ठीक है, छियालीस हज़ार रुपये से भी ज़्यादा चल गया था। मैं भी आपको दिखाऊंगा। देखिए पैंसठ फिर पैंतीस घटते गया। एक क्वार्टर 2012 में इन्होंने फिर से अपने इस चीज़ को बढ़ाया था किसी काम से, फिर देखिए इन्होंने कंसिस्टेंट इसमें कम किया, और अभी तो देखिए इसमें सात करोड़ का सिर्फ और सिर्फ सात करोड़ का इसमें उधार लिया हुआ है। ये स्टॉक बहुत बेहतर स्टॉक है, आप इस स्टॉक पर डेफिनेटली देख सकते हैं काफ़ी लंबे समय के लिए, ये काफ़ी बेहतरीन स्टॉक साबित हो सकता है। जी हाँ, अभी मैं एक अपडेट और आपके पास रखूँगा, उसके बाद मैं आपको नाम दिखाऊंगा। देखिए मैंने इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स को निकाला है और आप पैटर्न्स को देख के चौंक जाइएगा। देखिए जून 2019 में ये 33 परसेंट की प्रमोटर्स की होल्डिंग थी और सितंबर 2019 पे आते आते ये 70 परसेंट हो चुकी है। प्रमोटर्स की होल्डिंग पे देखिए कितना बेहतरीन जंप हुआ, ठीक है ना, 36.13 परसेंट का जंप मायने रखता है और ये काफ़ी बेहतर है।
देखिए प्रमोटर्स अभी भी मेजोरिटी शेयर होल्डर्स में प्रमोटर्स की होल्डिंग है। म्यूचुअल फंड की 18 स्कीम ने 5.79 परसेंट की हिस्सेदारी बना के रखी है। एफ़ आई आई एक सौ एक सौ नब्बे एक सौ नब्बे एफ़ आई ने इसमें पैसा लगा के रखा। तो काफ़ी बेहतरीन स्टॉक ये साबित हो सकता है आने वाले टाइम पे। आप इस स्टॉक पे ज़रूर नज़र बना के रखिए दोस्तों। चलिए अब इस स्टॉक का आपको नाम दिखाता हूँ और इसका काम दिखाता हूँ। देखिए कंपनी का नाम है एन आई I T technologies, ठीक है। यहाँ पे देखिए sector information technology industry IT software. और अगर इसकी प्रोफाइल की बात करें तो देखिए N I T technology provides IT solutions of its customers located in North America, Europe, Japan, Asia and Australia. Incorporated in 1992, the company has presence in areas such as applications development and management and enterprise solution, including uh, managed services and BPO. The transfer range of services in areas of a banking, finance services and insurance, ठीक है, travel, transportations and logistics, retail and distribution. इतना बेहतरीन कंपनी बहुत ही ज़बरदस्त ग्रोथ कर रही है। देखिए एन आई टी टेक्नोलॉजी का माइलस्टोन देखिए 2013 में एन आई टी टेक्नोलॉजीज ने U S A has introduced online cloud based geographical information system platform, और इनको कॉन्ट्रैक्ट दिया था एन आई I T technology को, इन्होंने विन किया था 344 करोड़ का contract from airports authority of India. बहुत ही ज़बरदस्त ऑर्डर बुक और साथ ही काफ़ी बेहतरीन कंपनी है ये। आप इस कंपनी को ग्रैब कीजिए। और इसी तरह से कुछ स्टॉक्स ऐसे होते हैं जो लंबे समय के बाद एक मल्टी बैगर बन जाते हैं, जैसे कि एच डी एफ सी हो, बजाज फाइनेंस हो, I T solution में और भी बहुत सारे दिग्गज हैं, टाटा एलेक्सी हो, और भी कंपनीज़ हैं। देखिए कितनी सारी कंपनीज़ हैं, एल एन टी इन्फोटेक है, एल एन टी टेक्नोलॉजी है, माइंड ट्री है, हेक्सावेयर टेक है, टाटा एलेक्सी है और प्रिस्टन सिस्टम है। सभी स्टॉक्स इस सेक्टर पे अपने अपने जगह पे बेहतरीन कंपनियां, बट एन आई टी टेक ने जो ग्रोइंग की है, इस ग्रोइंग को देखते हुए एक मल्टी बैगर स्टॉक बन सकता है और इसमें दमसम है। आप देखें देखें इस स्टॉक ने एक भी कर्ज का पैसा जो है वो एकदम नहीं रखा है और कंपनी ने कंसिस्टेंट ग्रोथ दिया है, ये भी आपको प्रदर्शित कर रहा है। जब इसका आप चार्ट देखिएगा तो आपको इस चार्ट से क्या समझ में आता है, इस स्टॉक ने क्या जर्नी तय की होगी। आप देखिए स्टॉक कितना खूबसूरत, जी हाँ, कितना खूबसूरत चार्ट नज़र आ रहा। इस चार्ट से आपको यही ये एहसास होना चाहिए कि ये वाकई में एक सुपर मल्टीबैगर स्टॉक बन सकता है। बाकी मैंने अपने सारे चीज़ों को आपके सामने रखने की कोशिश की है।
आप इतने समझदार हैं कि इन सभी चीज़ों को समझ सकते हैं, और अगर नहीं समझ सकते हैं तो आपका अगर कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र है तो आप इस स्टॉक को उनके पास रखिए, रिकमेंड लीजिए कैसा हो सकता है इस स्टॉक का फ्यूचर। मुझे तो ये स्टॉक बहुत बेहतर लगता है और इस स्टॉक पे अगर मुझसे कोई पूछे तो मैं लंबे समय के लिए, जी हाँ, लंबे समय के लिए इस पे पैसा लगा के रखना चाहूँगा, वो भी अपने पोर्टफोलियो का पाँच से चार परसेंट, बहुत ज़्यादा नहीं। अगर मेरे पास एक लाख रुपया तो मैं पाँच हज़ार रुपया ही इस पे लगाऊंगा। ऐसा भी नहीं कि सारे पैसे इसी स्टॉक्स पे लगा दूँ। पोर्टफोलियो का मतलब होता है अगर आपके पास एक लाख रुपया है तो आप उस एक एक लाख को ऐसा डाइवर्सिफाई पोर्टफोलियो बनाइए कि सारे सेक्टर्स के स्टॉक्स मौजूद हों और स्टॉक्स में भी फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग अपमूव देखने को मिले। ऐसा दस स्टॉक पंद्रह स्टॉक का पोर्टफोलियो बनाऊंगा और मैं उस पर पैसा लगाऊंगा, ना कि एक लाख रुपये को मैं रिलायंस इंडस्ट्री हो, बजाज फाइनेंस हो और और भी जितने भी हाई बीटा स्टॉक है उस पर लगा दूँ। नहीं, अगर खुदा ना खास्ता यस बैंक के जैसा हमारा पोर्टफोलियो में वैसा स्टॉक वैसा होता और यस बैंक में ही मैं सारा पैसा लगा के रखता तो क्या होता आज, जेट एयरवेज क्या होता आज। तो और भी बहुत सारी कंपनियां हैं, किसी पे भी कुछ भी हो सकता है। देखिए एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल्स दिया है बहुत बड़े इन्वेस्टर्स ने कि आप एक बास्केट पे एक ही एग्स रखें, एक अंडा रखें और उसके बाद आप कहीं निकलें। अगर आपके पास बहुत सारे बास्केट्स हैं तो सभी बास्केट्स में एक एक अंडे को रख के रखें कि अगर बास्केट गिरा तो सिर्फ एक ही अंडा टूटेगा, पूरा का पूरा आपके पास जितने अंडे हैं सारे नहीं टूटे हैं। बस इसी एग्जाम्पल के साथ मैं इस वीडियो को वाइंड करूँगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक बार ज़रूर लाइक कीजिएगा, साथ ही कमेंट कीजिएगा कि आपको कैसा लगा ये वीडियो। बस इतना ही, आपके एक लाइक से हमें इंकरेज मिलता है, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है अच्छे काम करने का। और इसी तरह के वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए। आपको मैं छोटा-छोटा स्टॉक्स का अपडेट देता रहूँगा कि कौन सा स्टॉक क्या है, कैसे कंडीशन पे है। बाकी पैसे लगाने के लिए मैं नहीं बोलूँगा, पैसा आप अपने मर्जी से लगाएं, क्योंकि पैसा आपका है, प्रॉफिट आपको होगा, लॉस आपको होगा। तो चलिए, thank you, thank you very much for watching this video. Channel पे विजिट करने के लिए।